मेहमान अजीज़, भारत में आपका नाम एक बड़ा नाम है। आप पर कई किताबें जो छपी हैं वो मैंने देखी हैं।
सो तो है।
शायद ही कोई क्रिटिक ऐसा हो जो आपके काम पे एतराज़ करता हो। मगर मुझे कहते हुए दुख हो रहा है कि अभी तक आपको बातचीत करना Pehla Mujasma Kab Banaya?
आज बताना चाहता हूं मैं तुम्हें, आज उस सच्चाई पे से पर्दा उठाऊंगा जो आज तक किसी पर आश्कार नहीं हुई।
मैंने आपके पिताजी का नाम नहीं पूछा है, मैंने पूछा है कि आपने Pehla Mujasma Kab Banaya था।
वही बता रहा हूं मेरे भाई, तुम बताने दोगे तो मैं बताऊंगा। एक तो यहाँ की जनता में एक बात बड़ी सफल हो गई है कि दूसरे को बात करने नहीं देते, बीच में से बात उचक लेते हैं। क्यों करते हैं ऐसा? शांत रहिए, शांत।
मेरे भाई, आपके भुबंदी में क्या है?
भले मानुष ऐसा नहीं कहते। भले मानुष, हमने तो सुना था कि तुम बहुत कर्मकारी हो, बहुत बड़े कलाकार हो, छोटे लगे तुम मुझे। सवाल क्या था तुम्हारा? बेहतर होगा क्या आप अपने प्रश्न पर रहें और मैं अपने उत्तर पर रहूं।
Pehla Mujasma आपने कब बनाया?
हम्म, एक कठिन परीक्षा थी, कठिनाई का समय था और एक कठिन परीक्षा हमने दी। भूख, खस्ता हाल, परेशान, विशेष विशेष ख्यालात दिमाग में ऐसे आ रहे थे जैसे इनका प्रायोजक हुआ है। भूख। और देखो कैसी अजीब बात है, कैसी अजीब बात है कि एक बालक खस्ता हाल, परेशान, जेब में मुआवजे तंग कर रहा है और सोचने की बात है कि उसके उल्टे जेब में सिर्फ एक रेड बुक है। क्या है जेब में?
आ गई ना तुम्हारी आँखों में भी आँसू।
आपकी कथा पे,
अपने अपने इस जल को रोको।
आपकी कथा पे नहीं आए, अपनी किस्मत पे आए।
हम्म।
अबे सीधा सा सवाल किया था मैंने कि Pehla Mujasma Kab Banaya?
बात यह है मेरे भाई, इस तरह तो ये इंटरव्यू आगे नहीं चल सकेगा, क्योंकि हम केवल एक पेंटर ही नहीं, एक Mujasma साज ही नहीं, समय समय की बात है। कहाँ ले गए तुम हमको? एक गली, एक छोटी सी गली, ऐसा लगा जैसे वो गली जो है पूरा एक जीवन है हमारा, और उस जीवन की हम संतान हैं। केवल खड़े हैं अकेले वहाँ पर, खड़े हैं अकेले, कुछ जानते नहीं, कुछ सुझाई नहीं देता, कुछ समझ में नहीं आता, कहाँ जाना है, क्या करना है, क्या खाना होगा, और खड़े हैं वहाँ पर परेशान, भूख, परेशानी, खस्ता हालत। और सोचने की बात है कि एक जेब में मुआवजे तंग कर रहा है और दूसरी जेब में सिर्फ एक रेड बुक। विजय, तुम, तुम उसका अंदाजा नहीं लगा सकते, सिर्फ एक रेड बुक क्या है जेब में?
अब्दुल कुद्दूस, बात सुन मेरी, एक हद होती है। आप नेशनल नेटवर्क पर हैं, एक तहजीब होती है। आपसे एक पवित्र सवाल किया गया है कि उसका
तुम क्या समझते हो मैंने अपवित्र जवाब दिया है इसका? एक पवित्र कथा की अपवित्र कथा थोड़ी सुनाई जा सकती है।
तो, तो तुम चित, तो फिर इस चितराई के चक्कर में क्यों पड़ गए?
क्या हो गया है तुम्हारा ज्ञान कैसे चला गया है? हाँ, कौन था जिसने हमें कहा कि तुम एक सैरंगी आदमी हो, ना तुम नैरंगी हो ना तुम सैरंगी हो, बजरंगी तो तुम हो ही नहीं सकते।
मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, अब पैमाना छलकने वाला है, क्योंकि मेरे प्रोग्राम
छलका दो पैमानों को, पीते पीते कभी कभी यूँ जाम बदल जाते हैं। ये परवाना है शमा मेहमा है एक रात का, दिल की बातें छेड़ दूँ दुख है तो बस इस बात का। यहाँ से वहाँ तक जाने में, वहाँ से यहाँ तक आने में, लोग ये कहते हैं जी बंद लिफाफे में भी दिल के पैगाम बदल जाते हैं। तुमने अगर हमारी बात को बदल दिया तो क्या कमाल किया।
जब झगड़े हो रहे थे तुम गुजरात में क्यों नहीं थे?
मैं नहीं था इसीलिए तो झगड़े हो रहे थे।
भाई मेरी जान, मेरे अजीज, मेरे बुजुर्ग, ये बस इतना बता दे मुझे, तूने Pehla Mujasma उठाया था तो उससे क्या मतलब है?
मैं मैं बताता हूँ, अभी मैंने बताया नहीं है तुम्हें, ये मैंने इंटरव्यू से पहले तुम्हें कहा था कि Pehla Mujasma बनाया नहीं, उठाया था।
नहीं।
अब उठाने से लोग क्या समझते हैं कि चोर है, चोरी की है इसने, पाप किया है, अन्याय किया है।
चोरी
नहीं, ऐसी बात नहीं है। वो चोरी नहीं थी, खस्ताहाल था, परेशान था, भूख से बिलक रहा था, जेब में मुआवजे था जो तुंग कर रहा था, और दूसरी जेब में सिर्फ एक रेड बुक थी और वो तकलीफ दे रही थी, सिर्फ एक रेड बुक। पूछो क्यों?
नहीं पूछो, नहीं पूछो, तू बता ऐसे।
पूछना पड़ेगा, पूछना पड़ेगा क्यों? सिलसिला तोड़ देते हो तुम,
लानत इस सिलसिले की।
कड़ी कड़ी तोड़ देते हो।
एक सिंपल सवाल आपसे किया है मैंने।
मैं भी उसका बहुत ही सिंपल जवाब दे रहा हूं कि मुझसे पूछो कि वो रेड बुक क्यों तंग कर रही थी। पूछो विजय, पूछो, जिंदगी में पता नहीं तुम्हें दोबारा मौका मिले ना मिले, पूछो। हम तुमसे कहते हैं पूछो, बाखुदा मोहब्बत के दुश्मन नहीं। पूछो कि वो रेड बुक हमें क्यों तंग कर रही थी।
आर्टिस्ट पागल जरूर होता है, पागल पागल दा पुत्र नहीं होता।
दीवाना भी होता है।
ओए पागल दे पुत्र, मैंने एक सवाल किया है, Pehla Mujasma Kab Banaya? मैं और कुछ सुनना नहीं चाहता। बताएं आप Pehla Mujasma Kab Banaya आपने?
तुम्हारी आंखों में मैं क्रोध देख रहा हूं। सच्चाई का सामना करना बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल। सच बात करनी चाहिए क्योंकि सत्य में विजयते है। रवि याद रखना, हमेशा सत्य में विजयते है।
पता नहीं कि मेरी आंखों में क्या देख रहे हैं। सत्य में भी विजयते हैं। तुम इश्तार देखो, मैं देखता हूँ इसको।